वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर which is the part of study for civil services. दोस्तों, art and culture series R O R O के लिए चल रही है और इसमें अभी तक हमने संगीत के बारे में पढ़ा, लोक संगीत और शास्त्रीय संगीत, इसके समागम की किस्में, ये सारे हमने टॉपिक देखे। आज हमारा जो टॉपिक स्टार्ट होने जा रहा है वो है नृत्य। तो आज हम पढ़ेंगे नृत्य के स्वरूप और फिर हम नृत्य से संबंधित और टॉपिक देखेंगे, शास्त्रीय नृत्य वगैरह देखेंगे, फिर लोक नृत्य देखेंगे। तो ऐसे क्रम में हम नृत्य के वाले टॉपिक को कंप्लीट करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दिया गया नाट्य शास्त्र के अनुसार शास्त्रीय नृत्य जो होता है, भारतीय शास्त्रीय नृत्य, इसके दो आधारभूत स्वरूप दिखाए गए हैं। अब ये दो, दो स्वरूप कौन से हैं? एक तो है लास्य, दूसरा है तांडव। लास्य और तांडव के बारे में प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है यूपीएससी में, तो यूपीपीसीएस भी यूपीएससी के पैटर्न को फॉलो करता है, इसलिए एग्जाम में पूछा जा सकता है। लास्य नृत्य, इसमें लालित्य भाव, रस और अभिनय निरूपित होते हैं और कला का यह जो रूप है ये नृत्य की नारी की विशेषताओं का प्रतीक होता है। तो लास्य रूप नृत्य की नारी की विशेषताओं का प्रतीक बताया जाता है। तांडव रूप क्या होता है? यह नृत्य नर अभिमुखताओं का स्वरूप है और इसमें लय और गति पर अधिक बल दिया जाता है। तो यह नर के जो अभिमुखताएं हैं, जो व्यक्त करते हैं भाव, उनके स्वरूप में ये व्यक्त किया जाता है तांडव। ठीक है, इसके बाद है नृत्य पर नंदिकेश्वर के प्रसिद्ध ग्रंथ अभिनय दर्पण, जो कि पांचवी से चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में आया था, इसके अनुसार किसी अभिनय के तीन आधारभूत तत्व होते हैं। कौन कौन से? एक तो होता है नृत्य, इसका संदर्भ लयबद्ध से किया गया है और नृत्य के आधारभूत पद संचालनों में जिनमें किसी अभिव्यक्ति या मनोदशा का समावेश निरूपणों में हो, जो नृत्य प्रस्तुति के माध्यम से विस्तृत कथा का निरूपित करे। मतलब कि जो ऐसे स्वरूप नृत्यक ऐसे स्वरूप कहलाते हैं जो कि एक तो लयबद्ध हों और नृत्य के माध्यम से किसी कथा का निरूपण करें, किसी कथा के बारे में, विस्तृत कथा के बारे में व्यक्त करें। इसके बाद नृत्य एक रूप होता है। नृत्य का आशय नर्तन के माध्यम से वर्णित रस और भावों से है। इसमें रस और भाव की प्रधानता होती है। इसमें मूक अभिनय और मुद्राओं सहित नर्तन में प्रयुक्त अभिव्यक्ति के विभिन्न विधियों का समावेश होता है। ठीक है, तो जैसे कि आपने देखा होगा भरतनाट्यम वगैरह है तो हाव भाव का उसमें ज़्यादा महत्व होता है। इसके बाद नृत्य के द्वारा निम्नलिखित नौ रस या फिर भावों की अभिव्यक्ति होती है। जैसे प्रेम के लिए कौन सा रस होता है? श्रृंगार रस होता है। हास्य या फिर विनोद नाटक के लिए हास्य रस होता है। क्रोध के लिए रौद्र रस होता है। दुखांत घटना के लिए करुणा रस होता है। घृणा के लिए बीभत्स रस होता है। संत्रास के लिए भयानक रस होता है।
और किसी की सूरता को दिखाना है, वीरता को दिखाना है तो उसके लिए वीर रस होता है। फिर आश्चर्य के लिए अद्भुत रस होता है और शांति या फिर अक्षोभ के लिए शांत रस होता है। तो जो हिंदी साहित्य है उसमें भी रसों की संख्या कितनी? नौ मानी गई है और कहीं कहीं दस भी बताती है तो दसवां रस वात्सल्य रस बताया जाता है जिसका स्थायी भाव स्नेह होता है। हालांकि जो नृत्य वगैरह है, संगीत वगैरह, उसमें नौ रसों की व्याख्या की गई है। तो इसको आप देख सकते हैं कि कौन सा रस किसकी अभिव्यक्ति करता है, कौन से भाव को अभिव्यक्त करता है। इसके बाद अगला टॉपिक है भारतीय शास्त्रीय नृत्य विधाएं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इनसे प्रश्न सबसे ज़्यादा एग्जाम में पूछे गए हैं। संगीत नाटक अकादमी के अनुसार भारत में आठ शास्त्रीय नृत्य विधाएं अस्तित्व में हैं, जिनमें कौन-कौन से हैं? भरतनाट्यम है, कुचिपुड़ी है, कथकली है, मोहिनीअट्टम है, ओडिसी है, मणिपुरी, कथक और सत्रिया। ये आठों के आठों आपको याद रखने हैं, किस क्षेत्र के हैं याद रखने हैं, राज्य पूछे जाते हैं, इनसे संबंधित जानकारी भी अच्छे से ध्यान से देख लीजिए, क्योंकि आर ओ आर ओ में एडिशनल फैक्ट बहुत पूछे जाते हैं। सबसे पहले बात करते हैं भरतनाट्यम की। तमिलनाडु राज्य का ये नृत्य हो जाएगा। ये शास्त्रीय नृत्य विधा का सर्वाधिक प्राचीन रूप है, तो सबसे ज़्यादा प्राचीन रूप अगर पूछा जाए तो भरतनाट्यम हो गया। इस नृत्य की उत्पत्ति का संबंध तमिलनाडु के मंदिर में नर्तकों और देवदासियों की एक नृत्य प्रस्तुति से है, सादिर से है। मतलब जो नृत्य प्रस्तुति देवदासियां नर्तक करते थे मंदिरों में, वो भरतनाट्यम कहा जाता था। इसे पहले दासी अट्टम भी कहते थे। भरतनाट्यम को तंजौर नाट्यम के नाम से भी जाना जाता है। तो ये इसके अन्य नाम हो गए। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, इनके नाम के साथ ही इनके राज्य लगा लें तो आपको आसानी होगी याद करने में। जैसे भरतनाट्यम तमिलनाडु, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, कथकली केरल, मोहिनीअट्टम केरल, ओडिसी ओडिशा, ऐसे याद करें रिदम बनाकर तो आपको वो चीज़ें याद हो जाएंगी। इसके बाद कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश देखिए, मूलतः कुसेलवा के नाम से विख्यात गांव-गांव जाकर प्रस्तुति देने वाले जो अभिनेता का समूह होता था, उनके द्वारा प्रस्तुत किए जाने वाले कुचिपुड़ी नृत्य विधा का नाम आंध्र प्रदेश के एक गांव कुसेलवापुरी या फिर कुचेलापुरम के नाम पर पड़ा है। तो ये जो एक गांव है इसके नाम पर ही इस नृत्य शैली का नाम रख दिया। अगला है कथकली केरल। केरल के जो मंदिर है यहाँ पर सामंतों के संरक्षण में नृत्य नाट्य के दो रूप सामने आते हैं, एक तो है रामा रामानट्टम, दूसरा है कृष्णाट्टम। तो ये है जो दो रूप, इनका विकास हुआ जिसमें रामायण और महाभारत की कहानियाँ कही जाती हैं। ये प्रश्न एग्जाम में पूछा जा चुका है कि ऐसा कौन सा नृत्य का रूप है जिसमें रामायण और महाभारत की कहानियाँ कही जाती हैं, तो ये कथकली है। कथकली आमतौर पर पुरुष मंडली के द्वारा ही प्रदर्शित किया जाता है। अगला है मोहिनीअट्टम केरल। इसे सीधे तौर पर प्रश्न पूछा गया है किस राज्य का है, तो केरल का है, याद रख लीजिए। इसके बाद है ओडिसी, ओडिशा का है। उदयगिरी खंडगिरी की गुफाओं में ओडिसी नृत्य के कुछ प्रारंभिक उदाहरण प्रदान किए गए हैं, मतलब दिखाई देते हैं। ओद्रा नृत्य से इस नृत्य रूप को नाम मिला है।
मुख्य रूप से महारी जनजाति के द्वारा इसको ये नृत्य किया जाता है। महारी जनजाति है जो कि ये नृत्य करती है और इसे जैन राजा खारवेल का संरक्षण भी प्राप्त था। इसके बाद अगला नृत्य है मणिपुरी, ये मणिपुर राज्य का ही है। मणिपुरी नृत्य रूप जो है ये मणिपुर की घाटियों में स्थानीय गंधर्वों के साथ शिव और पार्वती के दैवीय नृत्य में अपना पौराणिक उद्गम पाता है। तो यहाँ की जो महत्व है या फिर कहें इस उत्पत्ति है तो यहीं से होती है। इसका एक पौराणिक महत्व है मणिपुरी नृत्य का। पंद्रहवीं सदी में वैष्णववाद के आगमन के साथ इस नृत्य की प्रमुखता प्राप्त हुई। इसके बाद मतलब यहीं से इसका जो है बढ़ना शुरू हुआ और लोगों तक ये पहुंचना शुरू हुआ। इसके बाद है कथक। कथक उत्तर प्रदेश का है, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, यूपी के हर एक एग्जाम में लगभग पूछ लिया गया है। ब्रजभूमि की रासलीला से उत्पन्न कथक उत्तर प्रदेश की एक परंपरागत नृत्य विधा है और कथक का जो नाम है कथिका से लिया गया है। कथिका तात्पर्य क्या होता है? भाव भंगिमाओं और संगीत के साथ महाकाव्यों से ली गई जो कविताएं हैं उनकी प्रस्तुति करना। तो जो महाकाव्यों से कविताएं ली जाती हैं उनकी प्रस्तुति, प्रस्तुति करने को क्रिया को क्या कहते हैं? कथिका। और कथिका से बन गया कथक। तो कथक कहाँ का है? उत्तर प्रदेश का है। सत्रिया, सत्रिया से प्रश्न अभी कुछ साल पहले एग्जाम में पूछा गया था। यह असम राज्य का है और असम में पंद्रहवीं शताब्दी में वैष्णव संत शंकर देव के द्वारा आधुनिक रूप से सत्रिया नृत्य प्रचलित किया गया था। यूपीएससी भी इस पे प्रश्न बना चुका है। तो असम का है और शंकर देव का नाम जरूर याद रखें कि ये किससे संबंधित है, तो ये सत्रिया नृत्य से संबंधित है, सत्रिया कला से संबंधित है, इनका नाम जरूर याद रखना है। तो यहाँ पर हमने देख लिए शास्त्रीय नृत्य देख लिए, नृत्य के रूपों को देख लिया। तो इस टॉपिक में इतना ही था। इसके बाद अगला टॉपिक है भारत के लोक नृत्य, तो इसको हम अगले वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए आप सभी चैनल के साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, वीडियो को लाइक भी कर दें, दोस्तों के साथ भी शेयर करें। मोर अपडेट के लिए हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसके अलावा Study For Civil Services के पेड बैच से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी गई डिटेल को फॉलो कर सकते हैं। आर ओ आर ओ के लिए स्टडी मटेरियल हमारा ऑलरेडी लॉन्च हो चुका था। अगर अभी भी आप एक महीने का समय है, तीस दिन है, मतलब तीस दिन में भी अगर आप स्टडी मटेरियल अच्छे से पढ़ेंगे, आठ से नौ घंटे का समय देंगे तो आराम से एग्जाम क्लियर किया जा सकता है, कट ऑफ क्लियर किया जा सकता है। बशर्ते आपको आठ से नौ घंटे पढ़ना होगा, पढ़ाई में देना होगा, बिल्कुल सीरियसली देना होगा, ताकि आप जो पढ़े आपको एक बार में याद हो, आपको रिवीजन करने का जो समय है वो भी बच जाए और साथ ही साथ आप प्रैक्टिस क्विज और टेस्ट सीरीज़ भी जरूर ज्वाइन कर लें, वो भी आप लगा सकते हैं। प्रैक्टिस क्विज आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होंगे, आप इसको ज़रूर एक बार ट्राई करें, ज़रूर लगाएं, क्योंकि इसमें आपको सिलेबस पूरा आपका कंप्लीट हो जाएगा, कवर हो जाएगा, साथ ही साथ आपको चीज़ें याद भी हो जाएंगी आसानी से। तो ये मैं आपको रिकमेंड करती हूँ, अगर आप करना चाहें तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन को ही फॉलो करना है, सारी डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank you for watching this video. स्वस्थ रहे, मस्त रहे, मुस्कुराते रहे, पढ़ाई करते रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.